वहां की कंपनियों में भागने की होड़ वैसे ही लगी जैसे तालिबान के डर से काबुल एयरपोर्ट पर भीड़ लगी है। अफरा तफरी मच गया, भागो यहाँ पे भैया, जो बिल्डिंग बना के देगा तो यहाँ तो खाली रेगिस्तान है।
Dubai में तो
इतना डेवलप किया Dubai ने, यहाँ की सारी कंपनियां सारे की सारी कहाँ शिफ्ट हो गई सब? Dubai से। मकाऊ, और मकाऊ पर कब्जा था पुर्तगाल का, किसने कब्जा कर लिया? चाइना ने। हांगकांग पर कब्जा था किसका? ब्रिटेन का। किसका? ब्रिटेन का। और ब्रिटेन ने हांगकांग को बहुत ज्यादा डेवलप किया था, यहां पर हांगकांग को बहुत डेवलप किया था। लेकिन उन्नीस सौ संतानवे, नाइनटीन नाइनटी सेवन, इस हांगकांग को चारों ओर से किसने घेर लिया? चाइना। कहा कि ब्रिटेन यहां से निकल जाइए वरना हम आपको वैसे ही मारेंगे जैसे आपने जलियांवाला बाग में अंग्रेज भारतीयों को मारा था। अब वहां के हांगकांग में समस्या क्या थी? इंग्लैंड ने हांगकांग को इतना डेवलप किया था कि जितने दुनिया की फैक्ट्रीज थी उस सब के मालिक कहाँ बैठते थे? हांगकांग। देखिए जितने लोग रहते हैं, अब जैसे सब लोग वहीं, अब जैसे हम ही को कोई बहुत बड़ा मीटिंग करना रहता है तो या तो हमें पटना जाना पड़ता है या तो बेंगलोर जाना पड़ता है, क्योंकि वहां हर इकोसिस्टम अवेलेबल है। और या तो फिर हमें कहाँ जाना पड़ेगा? दिल्ली। पटना में कोई ऑफिस खुलेगा, यहाँ वो उस तरह का इकोसिस्टम है नहीं। तो पूरी दुनिया का ज्यादातर कहाँ था? हांगकांग में था। कहाँ पे? हांगकांग। हांगकांग के लोगों ने कहा कि भैया चाइना को दे देंगे, वहां हर चीज सरकारी होता है, और हम कहेंगे मत लो तो सीधे तोप दिखाएगा हमको, टैंक तुरंत मार देगा यहाँ पे। तो चाइना ने, इंग्लैंड और चाइना के बीच में एक समझौता हुआ और इस समझौता में कहा गया कि हांगकांग पर भले अधिकार चाइना का हो जाएगा, लेकिन अगले 50 साल तक, संतानवे से 50 साल, सैंतालीस, भाई, दो हजार सैंतालीस, अगले 50 साल तक यहां पर किसी भी प्रकार का चेंजिंग चाइना नहीं करेगा। चाइना ने कहा ठीक है, लेकिन उसके बाद वो चेंज, लोगों को पता था कि चाइना अपनी बातों पे कितना, चाइना की बातें, चाइना का सामान ज्यादा देर टिकता नहीं। वहां की कंपनियों में भागने की होड़ वैसे ही लगी जैसे तालिबान के डर से काबुल एयरपोर्ट पर भीड़ लगी है। अफरा तफरी मच गया, भागो यहाँ पे भैया, जो चीजें छोड़ के भागो यहाँ पर। इस बीच भारत में लोग राजनीति कर रहे थे, हमारी सरकार, कांग्रेस की सरकार, बीजेपी की सरकार, इनकी सरकार, उनकी सरकार। Dubai का राजा जो था, इसका मिट्टी का घर था, ये फ्लाइट पकड़ के कहाँ गया? हांगकांग। कहा कि जितनी फैक्ट्री जानी है, जितना ऑफिस चाहिए, हम सेम बिल्डिंग बना के आपको देंगे Dubai में। कहा कि Dubai में तू बिल्डिंग बना के देगा तो यहाँ तो खाली रेगिस्तान है। इतना डेवलप किया Dubai ने, यहाँ की सारी कंपनियां सारे की सारी कहाँ शिफ्ट हो गई सब? Dubai से। और देखते देखते आज दुनिया के लिए मिसाल बन गया है Dubai.
जहाँ केवल रेगिस्तान होता था, देखते देखते पूरी दुनिया में आगे कौन निकल गया? Dubai. और Dubai की इकोनॉमी में पेट्रोलियम का थोड़ा भी हाथ नहीं है, एक परसेंट केवल उसकी इकोनॉमी में हाथ है। सारा चीज़ उसने कहाँ से कर लिया? सारी कंपनियों के बड़े बड़े कंपनियों की मीटिंग ऑफ़िस Dubai. कोई भी बड़े बिज़नेस डील होगा Dubai. इवन भारत में कोई अमेरिका से कोई भी सामान लाइए, Dubai एयरपोर्ट पर पहले जहाज़ उसको क्या करेगा? उतारेगा, उसके बाद दूसरे जहाज़ से यहाँ लाएगा। बहुत ही डेवलप कर दिया Dubai. आप बताइए, हम लोग इन्हें अंडमान निकोबार में नहीं बुला सकते थे? हर सुख सुविधा देंगे, आ जाइए यहाँ पे भी, क्या दिक्कत है? वैसे भी Dubai में ट्रेन थोड़े चलती है, लोग जहाजे से जाते हैं। यहाँ भी जाइएगा जहाज़ से। Dubai में भी समुद्र का बीच है, किनारा है, यहाँ भी समुद्र का, लेकिन ना हम लोग क्या करेंगे? कांग्रेस बीजेपी, कांग्रेस बीजेपी, लड़ो लड़ो ससुरा तो नहीं, यहाँ खूब से खूब होगा। Dubai नहीं बनाएँगे, हमारे जो नाम है वो नाम बदल के करिएगा इधर उधर, नाम तेरटा। तो हांगकांग के पतन के बाद कौन डेवलप कर गया? और Dubai ऐसा ससुरा डेवलप किया जिसका कोई हद नहीं। Dubai के राज, अब पैसा उसके पास आने लगा, अथा पैसा। जब पैसा आता है तो आपका दिमाग आने लगता है, ऑटोमेटिक स्टैंडर्ड बढ़ जाती है, डेवलप हो जाता है। हांगकांग अभी भी बहुत ज्यादा डेवलप है। मकाऊ में एशिया का सबसे बड़ा जुआ का अड्डा है, जुआ कसीनो होता है ना, जुआ खेलने वाला, तो वहां पे जुआ खेलने में बहुत महंगा आता है। वहां पे महिला रहती है, सब शराब पी जाएगी सब ले आके, और चार्ज कटेंगे। अब मन के पुरुष कहेगा कहेगा सौ रुपया दीजिए, भागता है कि नहीं इसे जाते नहीं, सौ रुपया दीजिए। महिला ले आके शराब रखेगी, आप उसको वहां पे उसका चार्ज रहता है वहां पे। तो मकाऊ जो है सबसे महंगा और सबसे बड़ा कसीनो है एशिया का यहाँ पर।